Hey beauties, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? सो एज you know, यहाँ पे विंटर आते ही ना मैं स्टार्ट कर देती हूँ विंटर से रिलेटेड काफ़ी ऑसम ऑसम DIYs। तो आज का वीडियो भी कुछ ऐसा ही एक ऑसम DIY से रिलेटेड है, एक नहीं एक्चुअली तीन। यहाँ पे मैं आपसे तीन ऐसे अमेजिंग face pack शेयर करने वाली हूँ जो इस विंटर आपकी स्किन को काफ़ी ज़्यादा glowy, reddish, smooth and yes moisturise के रखेगा। तो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा ये तीन तरीके के डिफरेंट face pack जो कि आपकी किसी भी टाइप की स्किन हो, चाहे कॉम्बिनेशन हो, चाहे फिर ड्राई हो, चाहे फिर ऑयली हो, कोई भी स्किन टाइप हो ना, आपको बिल्कुल अच्छे से सूट करने वाला है। तो यहाँ पे इन तीनों face pack को जरूर देखिएगा। इनको लगाने का तरीका, अप्लाई करने का तरीका काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड यस, इनमें से सबसे अच्छा face pack आपको कौन सा लगा मुझे जरूर बताइएगा। तो फिर चलिए बिना लेट के इस वीडियो पे स्टार्ट करते हैं।
सो Beauties, face pack बनाओ उससे पहले यहाँ पे मैं आपको मेरी स्किन दिखा देती हूँ कितनी ज़्यादा डल है, glow तो बिल्कुल गायब ही हो गया है। तो यहाँ पे आप कोई भी face pack अपने फेस पे अप्लाई करें उससे पहले ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि आपका जो फेस है वो बिल्कुल क्लीन हो। जी यस, अपने फेस को किसी भी अच्छे क्लेंजर या face pack I mean या फेस वॉश की हेल्प से अच्छे से पहले क्लीन कर लीजिए, उसके बाद ही कोई face pack यहाँ पे अप्लाई कीजिए। तो फेस को यहाँ पे मैंने क्लीन कर लिया है, अच्छे से टॉवल की हेल्प से ड्राई कर लिया है। अब यहाँ पे हम बनाना शुरू करेंगे हमारा फर्स्ट face pack. तो यहाँ पे फर्स्ट face pack हमें बनाने के लिए जो चीज़ चाहिए वो है यहाँ पे बिल्कुल फ्रेश मलाई। जी यस, दूध तो आप लोगों के यहाँ डेली आता होगा और मलाई भी यहाँ पे डेली जम ही जाती है। तो यहाँ पे आपको एक बोल में मलाई को कलेक्ट कर लेना है। एंड यस, मलाई पुरानी ना हो, बिल्कुल टुडे मतलब आज की एकदम फ्रेश मलाई हो, और उसको इस तरीके से यहाँ पे आपको अच्छे से मैश कर लेना है। Then आपको यहाँ पे यूज़ करना है हनी। हनी भी आप ट्राई कीजिएगा कि अच्छी क्वालिटी का ही यहाँ पे यूज़ करें। Then यहाँ आपको <laughs> then यहाँ पे आपको इस मलाई में हाफ स्पून ऑलमोस्ट, आप यहाँ देख सकते हैं कि इतना मलाई मैंने लिया है। एंड इसमें यहाँ पे मैं हाफ स्पून जो है वो हनी यहाँ पे ऐड कर दूंगी। एंड उसके बाद आपको इसको यहाँ मिक्स करना है आपस में। एंड इसको मिक्स करने के बाद आपको बिल्कुल इच्छा होगी यार लगाएंगे फेस में बाद में, पहले खा लो। बहुत ज़्यादा इतनी अच्छी स्मेल आती है ना इसको मिक्स करने के बाद, लगता है कि ये कोई डिज़र्ट तैयार हो गया एंड इसको बस खा लो यहाँ पे। बट आपको इसे खाना नहीं है, आपको यहाँ पे इसे अच्छे से मैश करना है, मतलब कि इसकी जो कंसिस्टेंसी है बिल्कुल face pack की तरह करनी है। यहाँ पे इसको जब आप अप्लाई करेंगे ना ठंड में, तो आपकी जो स्किन है इतने लंबे टाइम तक मॉइस्चराइज रहने वाली है गाइज। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा फर्स्ट face pack जो है वो बिल्कुल तैयार हो गया है। तो चलिए फिर इसको यहाँ हम अप्लाई करते हैं। तो अप्लाई कैसे करना है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ये नहीं कि बस इसको आप ऐसे ही फेस पे लगा लेंगे, जी नहीं, पहले आपको इससे ना अपने फेस को जेंटली massage करना है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आपको वो ग्लोई, वो स्मूथ स्किन चाहिए तो सबसे पहले आपको इसे अपने स्किन पे अच्छे से massage करना है तीन से चार मिनट तक।
देन यहाँ पे जब आपका massage जो है वो कंप्लीट हो जाए, उसके बाद यहाँ पे जितना भी बचा हुआ मलाई है, आई मीन ये जो face pack है, उसको फिर आपको आपकी स्किन पे यहाँ अप्लाई करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं जेंटली मेरे स्किन पे इसको अच्छे से massage कर रही हूँ, नोज़ के पास, मेरे फॉरहेड पे, मेरे चीक्स पे, मेरे आईज़ के नीचे, या फिर आप देख सकते हैं मेरे चिन पे। तो आपको भी सेम यही चीज़ करना है। इसको आई मीन इस face pack का आपको फ़ायदा तभी मिलेगा जब आप इसको जेंटली अपने फेस पे massage करते हुए अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे massage हो गया एंड बाकी जितना बचा हुआ face pack था मैंने मेरी स्किन पे लगा लिया है। अब मैं इसको ड्राई होने के लिए अपनी स्किन पे 10 मिनट तक छोड़ दूंगी। तो चलिए फिर यहाँ पे ये 10 मिनट में ड्राई होगा, तब तक मैं आपको दिखा देती हूँ यहाँ दूसरा face pack. तो दूसरा face pack you know winter है, तो विंटर में ऑरेंज तो आपको बहुत ज़्यादा लोकल मार्केट में मिलता है। तो यहाँ पे आपको ना ऑरेंज के 5-6 पीसेस ले लेने हैं। देन उसमें से यहाँ पे आपको पल्प अलग कर देना है कुछ इस तरीके से। मतलब जो ऊपर का छिलका होता है ना, मतलब छिलके के बाद जो ऑरेंज के ऊपर एक और छिलका होता है, वो यहाँ पे आपको बिल्कुल अलग कर देना है। आप देख सकते हैं बहुत ईजी रहता है, 2 से 3 मिनट लगेंगे। एक साइड आप ऑरेंज खाते रहिएगा, दूसरे साइड ये आप काम करते रहिएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने ऑरेंज से छिलके को बिल्कुल अलग कर दिया है। इसके बाद यहाँ पे ना मैं इसको हैंड्स की हेल्प से ही, जी एस, कोई स्पून नहीं, कोई फोक नहीं, हैंड्स की हेल्प से ही अच्छे से मैश करूँगी। जब आप इसको मैश करेंगे तो यहाँ पे पल्प अलग हो जाएगा एंड ऑरेंज का जो जूस है वो बिल्कुल अलग हो जाएगा। तो आप इसको जेंटली अच्छे से मैश कीजिएगा एंड बिलीव मी ये काफ़ी ईजी है एंड एकदम से यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका जो जूस है वो तैयार हो चुका है। इसके बाद यहाँ पे आपको एक स्पून की हेल्प से जो ये जूस एंड पल्प का कॉम्बिनेशन है इसको यहाँ अलग-अलग कर देना है। पूरा अच्छे से अलग नहीं होगा तो कोई बात नहीं, जितना हो सके उतना यहाँ पे पल्प जो है वो यहाँ पे रिमूव कर दीजिए, बहुत ही ईजिली हो जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं स्पून से ही इसे काफ़ी ईजिली कर ले रही हूँ। नेक्स्ट यहाँ पे आपको चाहिए ये Beetroot पाउडर जी एस। यहाँ पे मैं ये Alps Goodness का Beetroot पाउडर यूज़ करती हूँ क्योंकि ये काफ़ी मतलब नेचुरल रहता है। तो यहाँ पे आपको भी इस तरीके से Beetroot पाउडर को इसमें ऐड करना है। ये जो प्रोडक्ट है इसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। एक दो ऐसी चीज़ें आपको आपके घर पे ज़रूर रखनी चाहिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इस ऑरेंज जूस में Beetroot पाउडर को ऐड कर दिया है। देन मैं इसको यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लूँगी एंड ये काफ़ी ईजिली मिक्स हो गया था, बिल्कुल मेहनत नहीं लगी। एंड मिक्स होते ही यहाँ पे हमारा जो सेकंड face pack है वो तैयार हो चुका है। आप चाहे तो इसे थोड़ा और थिक कर सकते हैं, बट मुझे ये कंसिस्टेंसी काफ़ी अच्छी लगी। तो इसको भी आपको कुछ उसी तरीके से अप्लाई करना है। यहाँ पे आपको अच्छे से अपने स्किन को massage करना है और अगर आपको ये लग रहा है कि इससे आप बाद में हनुमान जी बनने वाले हैं तो बिल्कुल <laughs> ऐसा नहीं होने वाला है। ये बस हल्का सा कलर है, आपको ऐसा लगेगा कि ये कलर कहीं छूट के आपके स्किन में लग जाए, ना लग जाए, बट ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। मैंने इसे 15 मिनट्स तक अपने फेस पे रखा, बट ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। तो आप इसको बिल्कुल आराम से अप्लाई कीजिएगा, पहले massage कर लीजिएगा पूरे स्किन पे, देन जितना बचा हुआ face pack है ना उसको अपने स्किन पे यहाँ अप्लाई कर लीजिएगा। तो यहाँ आप देख सकते हैं मैंने इसे जेंटली मेरे पूरे फेस पे अप्लाई कर लिया है एंड मैं इसे भी 10 मिनट तक अपने स्किन पे ऐसे ही छोड़ दूंगी। अब चलिए बढ़ते हैं यहाँ पे थर्ड face pack की तरफ। पहले लेकिन इससे पहले मैं आपको ग्रीन टी पिलाती हूँ। जी नहीं, मैं यहाँ ग्रीन टी नहीं पिलाऊंगी इससे, बल्कि face pack तैयार करूँगी। तो face pack के लिए यहाँ पे नेक्स्ट हम ग्रीन टी यूज़ करने वाले हैं। तो यहाँ पे आप नॉर्मली जैसे पानी में ग्रीन टी को उबालते हैं उसी तरीके से आपको कर लेना है। देन यहाँ पे 2 स्पून से 3 स्पून आपको एक बोल में ये पानी को ले लेना है। देन यहाँ आपको यूज़ करना है ये वाइल्ड टर्मरिक। ये भी मैं ये Alps Goodness का यूज़ कर रही हूँ, आप कोई भी यहाँ यूज़ कर सकते हैं। आ, तो यहाँ पे आपको ये जो वाइल्ड टर्मरिक है ना वो आपको केवल 1 स्पून इस ग्रीन टी में अच्छे से मिक्स कर देनी है। मिक्स करते ही आपका जो face pack है वो <laughs> बिल्कुल तैयार हो जाता है। काफ़ी इजी रहता है इसको बनाना। तो यहाँ पे इसको आपको ना कोई massage वसाज नहीं करना है, बस ऐसे ही अप्लाई करना है। यस एंड यस, मैं एक और चीज़ बता दूँ, ये जो वाइल्ड टर्मरिक है ये यहाँ पे हल्का सा टिंट छोड़ देता है येलोइश का। तो अगर आप न्यू ब्राइड होने वाली हैं या फिर आपके घर में कोई हल्दी वल्दी का फंक्शन आने वाला है या आपके घर में कोई शादी आने वाली है तो बिल्कुल आप इस face pack को यूज़ कर सकते हैं। तो जब आप इस face pack को अप्लाई कर ले तो इसको केवल 5 मिनट्स तक छोड़िएगा। एंड येस, क्योंकि ये थोड़ा सा टिंट छोड़ देता है येलोइश, तो आप यहाँ पे एक बार फेस वॉश की हेल्प से भी अपने फेस को क्लीन कर सकते हैं। तो face pack से जैसे ही आप अपने फेस को क्लीन करेंगे बिल्कुल येलो टिंट अच्छे से हट जाएगा। देन आप विंटर में कोई भी face pack यूज़ करें उसके बाद अपने फेस पे ना मॉइस्चराइज़र अप्लाई करना बिल्कुल मत भूलिएगा। यस, मॉइस्चराइज़र आपकी स्किन को तुरंत स्मूथनेस देगा, मतलब एकदम स्मूथ फील होगा, मॉइस्चराइज रखेगा। एंड यहाँ पे क्योंकि मॉइस्चराइज़र अप्लाई मैं कर ही रही थी तो मैंने सोचा थोड़ा सा लिप बाम भी यहाँ अप्लाई कर लिया जाए। And after that you can see my result. ये तीनों जो face pack मैंने शेयर किए हैं ना विंटर के लिए, ये तीनों आपको तुरंत रिजल्ट शो करेंगे। जी ऐसा ऐसा नहीं है कि 2 महीने यूज़ करो, 3 महीने यूज़ करो तब जाके रिजल्ट शो होगा। तुरंत के तुरंत आप इसका इफेक्ट अपनी स्किन पे देख पाएंगे। एंड येस, आपको इनमें से बेस्ट face pack कौन सा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा।
I hope Beauties आपको ये तीनों अमेजिंग face pack जरूर पसंद आए होंगे। आप इस विंटर इन तीनों face pack को ट्राई कर सकते हैं। एंड यस, इसका आपको रिजल्ट कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो फिर मिलते हैं मेरे और भी अमेजिंग वीडियोस के साथ। Till then bye.